नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के इस एपिसोड में। और आज हम बात करेंगे जो आपातकाल को लेकर जो उपबंध बनाए गए हैं, आपात उपबंध जिनको बोलते हैं, उनके बारे में आज हम जानकारी देंगे। राष्ट्रपति शासन जो लगाया जाता है उसको लेकर क्या प्रोविजन किए गए हैं हमारे संविधान में, इस बात की जानकारी आज की वीडियो में हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। दोस्तों, भारत के संविधान के अंतर्गत आपातकालीन समय के लिए कुछ व्यवस्थाएं की गई थी और इन व्यवस्थाओं के अंतर्गत आपातकालीन परिस्थितियों में भारत के संविधान की स्थिति बदल जाती है। जैसा कि आप अब जान ही गए होंगे कि भारत का संविधान एक संघीय संविधान है जिसे राज्यों का एक संघ भी कहा जाता है। संघ की अलग शक्तियां होती हैं और राज्यों की अलग शक्तियां होती हैं, लेकिन भारत के संविधान की बनावट में ऐसा लगता है कि यहाँ पर संघ अधिक शक्तिशाली है। भारत के संविधान में आपात उपबंध का समावेश किया गया है, जिसके कारण संकट काल के समय में भारत का संविधान संघात्मक से एकात्मक संविधान में बदल जाता है। इसका उद्देश्य राज्यों की अपेक्षा समस्त भारत को अधिक महत्व देना है और राज्यों के हितों से ज्यादा भारत राष्ट्र के हितों पर ध्यान देना है। कुछ परिस्थितियां ऐसी हैं जिनमें आपात उपबंध लागू किए जा सकते हैं, जैसे युद्ध या बाहरी आक्रमण या फिर सशस्त्र विद्रोह के उत्पन्न हो जाने पर, राज्यों में संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने पर या वित्तीय आपातकाल आने पर, वित्तीय आपात होने पर। भारत के संविधान के भाग 18 के अंतर्गत Article 352 से लेकर 360 तक आपात उपबंध पर प्रावधान किए गए हैं और समय-समय पर इस भाग में संशोधन भी किए जा रहे हैं। युद्ध या बाहरी आक्रमण की स्थिति में या फिर सशस्त्र विद्रोह के उत्पन्न हो जाने की स्थिति में राष्ट्रीय आपातकाल लगने पर भारत के संविधान के Article 352 के अंतर्गत 44वें संशोधन 1978 के बाद ये उपबंधित किया गया कि यदि राष्ट्रपति को इस बात का संपूर्ण विश्वास हो जाए कि ऐसा कोई गंभीर संकट आ चुका है जिसके कारण युद्ध या बाहरी आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह से भारत या उसके किसी भाग की सुरक्षा संकट में है और ऐसा संकट बहुत करीब आ चुका है, तो राष्ट्रपति उद्घोषणा द्वारा इस आशय की घोषणा संपूर्ण भारत के संबंध में या उसके किसी एक भाग के संबंध में कर देगा। ऐसी घोषणा को राष्ट्रपति उत्तरवर्ती उद्घोषणा द्वारा वापस ले सकता है या परिवर्तित कर सकता है। राष्ट्रपति आपात उद्घोषणा केवल तभी जारी करेगा जब उसे मंत्रिमंडल का विनिश्चय लिखित रूप से सूचित होगा और पूरे मंत्रिमंडल के परामर्श में आपातकाल जारी किया जाएगा। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा Article 352 में संशोधन करके स्पष्ट कर दिया गया कि आपात उद्घोषणा देश के किसी भी भाग तक सीमित की जा सकती है या संपूर्ण भारत में लागू हो तो किसी एक भाग से उसको हटाया भी जा सकता है जहां पर स्थिति सामान्य हो चुकी हो। इस संशोधन के पूर्व आपातकाल की घोषणा संपूर्ण भारत के संबंध में की जाती थी। चौवालीसवें संशोधन 1978 द्वारा यह निर्धारित किया गया कि संसद के अनुमोदन के बाद आपात उद्घोषणा छह महीने के लिए प्रवर्तन में रहेगी और इस अवधि को बढ़ाने के लिए संसद का अनुमोदन जरूरी होगा। Article तीन सौ राष्ट्रपति को पर्याप्त और व्यापक शक्ति प्रदान करता है। विश्व के किसी भी संघात्मक संविधान में ऐसे प्रोविजन नहीं किए गए हैं। संविधान सभा ने इस विषय पर विचार विमर्श के समय कुछ सदस्यों ने ये आशंका व्यक्त की थी कि राष्ट्रपति द्वारा इस व्यापक शक्ति का दुरुपयोग किया जा सकता है और इस तर्क के विपरीत यह तर्क दिया गया था कि राष्ट्रपति अपनी शक्ति का प्रयोग मंत्रिमंडल की सहायता और परामर्श से ही कर सकता है, जो जनता के निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं। लोकसभा के बाद भी मंत्रिमंडल राष्ट्रपति को परामर्श देने के लिए बनी रहती है। 1975 में लगाए गए आपातकाल के दुष्परिणामों से सबक लेते हुए भारत की संसद ने 1978 में संशोधन कर अभ्यांतरिक शब्द को हटाकर सशस्त्र शब्द को आपात उपबंध में समाविष्ट किया गया था। अब विचार करने वाला प्रश्न यह है कि जब कभी Article 352 के अंतर्गत आपात उद्घोषणा की जाती है तब संविधान में क्या परिवर्तन आते हैं और उद्घोषणा का क्या प्रभाव होता है। आपात उद्घोषणा का सबसे पहला प्रभाव यही होता है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राज्यों को इस बात का निर्देश देने तक बढ़ जाती है कि वो अपनी कार्यपालिका शक्ति को किस तरह से प्रयोग करेंगे। आपात की स्थिति में राज्य की कार्यपालिका शक्ति केंद्र की कार्यपालिका शक्ति के अधीन काम करती है। आपात की घोषणा के प्रवर्तन के समय संसद को राज्य सूची के किसी भी विषय पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है। उसे ऐसे किसी विषय पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त होती है जो संघ और उसके पदाधिकारियों को कर्तव्यवश सौंपी गई हो, भले ही वो विषय संघ सूची में उल्लेखित हो या ना हो। आपात उद्घोषणा प्रवर्तन के दौरान राष्ट्रपति आदेश द्वारा जैसा कि वो उचित समझे, आर्टिकल 268 से लेकर 279 तक में उपस्थित व्यवस्था के अनुसार केंद्र और राज्यों के बीच संबंधों में परिवर्तन कर सकता है। आपातकाल में बहुत सारे ऐसे संबंध जिनमें राज्यों को वित्त सहायता प्राप्त होती है, उन्हें भी राष्ट्रपति द्वारा अपने ढंग से परिवर्तित किया जा सकता है और ऐसे प्रत्येक आदेश को शीघ्र संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। आपात घोषणा प्रवर्तन के दौरान संसद विधि द्वारा लोकसभा की अवधि को एक वर्ष के लिए बढ़ा सकती है। ये अवधि एक बार में एक वर्ष से अधिक नहीं बढ़ाई जा सकती। आपात उद्घोषणा के समाप्त हो जाने के बाद छह महीने बाद ये प्रोविजन अपने आप हट जाती है। आपात उद्घोषणा का सबसे खतरनाक पहलू ये है कि जब राष्ट्रीय आपातकाल को युद्ध या बाहरी आक्रमण के आधार पर घोषित किया जाता है, तब Article 358 के अनुसार आपात की उद्घोषणा प्रवर्तन के दौरान आर्टिकल 19 में बताए गए छह मौलिक अधिकारों को भी निलंबित किया जा सकता है। Article 359 के अनुसार जहां आपात उद्घोषणा प्रवर्तन में हो, वहां राष्ट्रपति अपने आदेश द्वारा ये घोषित कर सकता है कि भाग तीन द्वारा दिए गए अधिकारों को परिवर्तित कराने के लिए जैसा कि उक्त आदेश में वर्णित हो, किसी न्यायालय के प्रवर्तन का अधिकार और इस प्रकार वर्णित अधिकारों को प्रवृत्त कराने के लिए किसी न्यायालय में लिखित कार्रवाई या उस अवधि के लिए जैसा कि आदेश में उल्लेखित है, आदेश के अनुसार निलंबित रहेंगे।
और इस प्रकार का आदेश समस्त भारत या उसके किसी भी भाग पर लागू किया जा सकता है। अब बात करते हैं राष्ट्रपति शासन की। भारत के संविधान का Article 356 एक उद्घोषणा की तरह यह उपबंधित करता है कि यदि किसी राज्य के राज्यपाल से प्रतिवेदन मिलने पर या फिर राष्ट्रपति को समाधान हो जाए या विश्वास हो जाए कि ऐसी स्थिति पैदा हो गई है जिसके कारण किसी राज्य का शासन संविधान के उपबंधों के अनुसार नहीं चलाया जा सकता, तो राष्ट्रपति उद्घोषणा द्वारा उस राज्य की सरकार के सभी या कोई कृत्य और राज्यपाल या राज्य के विधानमंडल से अलग राज्य के किसी निकाय प्राधिकारी में निहित या उसके द्वारा प्रयोग सभी या कोई भी शक्ति अपने हाथ में ले सकता है। ये घोषणा कर सकता है कि राज्य के विधानमंडल की शक्तियां संसद के प्राधिकार के द्वारा या अधीन होंगी और ऐसी किसी उद्घोषणा को राष्ट्रपति उत्तरवर्ती उद्घोषणा द्वारा वापस भी ले सकता है या उसमें परिवर्तन भी कर सकता है। Article 356 में प्रयुक्त पदावली ये स्पष्ट करती है, राज्यपाल से प्रतिवेदन पर या अन्यथा ये स्पष्ट है कि राष्ट्रपति राज्य के राज्यपाल से कोई रिपोर्ट ना मिलने पर भी कार्रवाई कर सकता है। इसके लिए केवल इतना ही पर्याप्त है कि राष्ट्रपति को इस बात का समाधान हो जाए कि किसी राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है। ऐसा भी संभव हो सकता है कि राज्यपाल राज्य के मुख्यमंत्री से मिल जाए और राष्ट्रपति को संवैधानिक तंत्र की विफलता की सूचना ना भेजे। ऐसी स्थिति में केंद्र को अपने कर्तव्य का पालन करना होगा और स्वयं कार्य करना होगा।